आज बिले मेंने शेटानर जी बिसमिल्ला रह्मान रहीम मैं हूँ आपका होस्त तारिक बेटी आप देख रहे हैं न्यूज वर्ल्ड यॉरप बड़ी खुश किसमती है आज तो तीन गेंटे इनके साथ गजा रहे हैं फैजुला कमुका साथ चेर्मेंस टैनिक मेटी फिनांस इकनामिक्स और रेवनिय ओफियर्स बात करते हैं कुछ मुलकी हालात पे इन से और कुछ इनकी जो जाती लाइफ है किस तरह पॉलिटिक्स में है सो बहुत शुक्रिया सार तेक्यू अरी मैच आपका बटी सा बहुत शुक्रिया आप तश्रीफ लाएं हैं और आज मुझे ये मौका दिया है कि जो हमारी कम्यूनिटी पाकिस्तान से बाहर है उन से मुकात्ब होने का मौका मिलेगा आपसे बात करके सर सबसे पहले तो मेरा आपसे ये परसनल क्वेस्टन है कि आप पॉलिटिक्स में कब से हैं स्टूडन लीडर रहे हैं उसके बाद आप मैने बने हैं अभी मार्शलाप चेर्मेंस टैने कमिटी हैं तो आपने पॉलिटिक्स कब कैसे स्टार्ट कि मैंने दोजार में मैंने ब करके तो फिर MPA का एलेक्शन कंटेस्ट किया और मेंबर प्रोवेंशल इसम्मली मुंत्खिब हुआ फिर दोजार आठ में साथ में मौतरमा की शादत के बाद फिर पीपल्स पार्टी से था उस फिर बेसिकली मैं तो उसको फिर मैंने खैर बाद कह दिया और दो तीन साल पॉल मेंबर नेशनल सैंब्ली हो वेस्ट पण्जाब रीजन का, तहरीक अन्साफ का एक हाएं, इस वक kit, स्टेंडिंग कमेटी को हेड़ कर रहा हूं और साथ ही साथ हमारी जो पाकिस्तान तहरीक इनसाफ की कोर कमेटी है उसका मेंबर भी हूँ सर बड़े मुश्किल हालात हैं तो क्या समयते हैं कि आप पी टी आई जो को जाइन किया और अब माशाला को जाइन कर लिया नहीं ऐसी बात नहीं है अगर पाकिस्तान का मौजूदा सेनेरियो देखें तो आपको इमरान खान साथ के लावा कोई ऐसा लीडर नजर नहीं आएगा जिसके साथ कोई जो बंदा सही मानों में खिदमत करना चाहता हो और इमानदारी के साथ सियस्ट करना चाहता हो तो उसके पास तहरीक इनसाफ के लावा या इमरान खान की क्यादत के लावा कोई दूसरी आप्शन यहां पे मौजूद नहीं है तो खान साथ जो हैं वो इस वकत बेस्ट लीडर हैं और इन्शालला ताला उनके देंगे पाकिस्तान की बेतरी के लिए सर आप ने अभी जो आईम एफ की टीम आई है उसके साथ प्रकाइदा डायले की हैं अब बताईएगा थोड़ा सा अपने नाजरीन को कि जो महंगाई की सूरतिहाल है यह बदतरी जो जो हैं वो अभी बड़े खाइफ हैं लोगों से हकूमत से के जो खाइब ने वादे किये थे उस पर पूरा नहीं उतरे अब कुछ हो कुछ ऐसे मामलात लेकिन जिन हालात में तहरीक इंसाफ को गर्वर्मेंट मिली थी एकनॉमिकली तो हम बैंकरप्ट हो चुके वे थे जिस वकत तहरीक इंसाफ गर्मेंट में आई तो खा जाएद इन हालात में हकूमत लेने से इंकार कर देता लेकिन खान साब ने हकूमत संभाली और फिर पिछले डेड़ साल में उन्होंने जिस तरीके से तवज़ दी है उनकी पूरी टीम ने एकनॉमी के ओपर इस वकत जो एकनॉमिक इंडिकेटर्स हैं वो सारे कम हुई हैं हमारी एक्सपोर्ट में इजाफा हुआ है इसमें कोई शक नहीं है एक महंगाई की लहर जरूर आई है जब आप रेक्टिफिकेशन के लिए दुरुस्त के लिए कुछ एकदामात लेते हैं तो उसकी कोई तकलीफ या आपको तंगी बरदाश्ट करना पड़ती है हमें एसास है इस बात का महंगाई है और आप थोड़े अरसे में देखेंगे कुछ तो महंगाई जो है वो हुई जो डॉलर की कीमत उपर गई जिसको पिछली गवर्मेंट ने जो है वो उसको मसनुई तरीके से उन्होंने रोक के रखावा था तो जब उसको जो उसकी औ पर असर पड़ा दूसरी बात जो यह है कि यहां पर मुख्तलिफ माफियाज जैसे खान सब भी कहते हैं कार्टिल्स बने में हैं माफियाज हैं और वो होर्डिंग में मुलाविस होते हैं चीजों की कीमतें जो है वो अपनी मर्जी से फिक्स करते हैं तो अब उनके खिलाफ जो है एक भरपूर तरीके से उपरेशन चल रहा है और उससे काफी फरक भी पड़ा है पिछले महीने चौदा इशारीय च्छे परसंट पे इंफलेशन का रेट चला गया था तो अभी जो फरवरी है इसमें अलहमदोलिल्ला जो यह पिछले कोई अठारा बीस दिन गुजर अपने माफिया का नाम लिया बहुत सरे लोग जो हैं वो बड़ा उपर ली जहांगीर तरीन साब और आपके जो बड़े लीडर हैं उनका नाम लेते हैं आप इसको किस तरह डिफेंड करेंगे को देखें जितनी जहांगीर तरीन साब की खिदमात हैं पाकिस्तान तहरी के लिए तो मैं नहीं समझता के तरीन साब ऐसे किसी काम में मलविस हो सकते हैं अगर आप देखें तो पाकिस्तान में सबसे ज़्यदा टेक्स देने वाले वो हैं अगर किसी शक्स ने किसानों को उनकी फसल की पूरी कीमत दिया है तो वो जांगीर तरीन साब हैं अगर किसी श मैं इसकी पर जोर मुझमत भी करता हूँ और तरीन साब ने तो सीधी ओफर किया है उन्हों ने का जी कि यूटिल्टी स्टोर्स को वो 67 रुपीज पर केजी के इसाब से चीनी देने के लिए तियार है तो जो बंदा अपनी पार्टी के लिए अपने मुलक के लिए इतना कि है तो उसको जो है वो मेलाफाइड इंटेंशन के ताहित खराब किया जा रहा है सर इस पिसी हुई कौम को अब किस तरह होप देंगे कितना अर्सा इन्हों ने अभी मजीद इंतजार करना है कि लोगों को रली मिलेगा सुई गैस के बिल और बड़ा मुशकल हालात है क्य क्या क्या आप उनको थोड़ी बहुत होप देना चाहेंगे कब तक ये मामला सेटल हो जाएगा देखें खान साब ने अब इन तीन चीजों को बड़ा सीरियसली टेक अप किया हुए है मिजली की कीमतें गैस की कीमतें और यह जो ओवराल फूड आइटम्स की महंगाई है इ अफॉर्चनेटली जो पिछली बार बार जिकर इसलिए करना पड़ता है अब लोग कहते हैं कि आप जिकर ना करें पिछली हकूमत ने क्या किया तो कहना पड़ता है बताना पड़ता है कि उन्हों ने जो एल एन जी जिस प्राइस पे उन्होंने परचेज की वी है उससे च internationally bound है 15 साल तक ऐलन जी उस रेट पे लेने के अब साबक वजिर आज़म अबासी साब की बात है जी जी बिलकुल और इसी तरह अगर बिजली के कारखानों की बात करें तो हमारा जो मैकसिमम जो हमारी रिक्वार्मेंट है वो बीस हजार मेगा वाट है जो गर्मियों में मैकसिम बीस एकिस हजार मेगा वाट तक हम जाते हैं और सर्दियों में कोई साथ आठ हजार तक हमारी डिमांड रहती है तो जो कारखाने लग चुके वे हैं वो हैं इकतिस हजार मेगा वाट और वो भी बदकिसमती से वो वाली बिजली है जो मेंगी तरीन बिजली है तो अब उसक कार खाने चलें या न न चलें हमें उनको कापेसिटईयू पेमिट करनी करनी है उनके साथ भू इनों ने ऐसे मौयदे की हैं जिसमें उन्हों ने किक बैक्स लिए वे हैं और Differently ओनर करना पढ़े रेकार कारेगा ये सारे जो उनके मौाइदे हैं पुराने उनी की वज़े से सारा सिलसला है तो अब हम आहिस्ता इस सारे सिस्टम को जो हमारा जो इलेक्रिसिटी परड़क्शन का जितना भी है इसको हम शिफ्ट कर रहे हैं तो वर्ड्स हाइडल और रिन्यूबल एनरजी जो है सोलर है या विन्ड इनरजी है उसकी तरफ लेके जा रहे हैं तो इसके उपर काफी काम हो रहा है आहिस्ता इस्ता इन्शाला हम जो ये तेल से या कोईले से बिजली बनती है उसको हम कम करते जाएंगे और हाइडल का शेर ज्यादा होता जाएगा और इसी तरह से रिन्यूबल एनरजी के जो सोर्सेस हैं उनसे जो बिजली आएगी उसका शेर ज्यादा हो जाएगा सर आप डारेक्टली आईम से रिलेट करते हैं अपने डाइलग किये अब क्या होप देना चाहेंगे कितने करदे पाकिसा ने अभी तक खांसाफ की गौर्मेंट में वापस किये कितने मजीद लिए और कहां तक कब तक आप इन से जान चड़वा सकते हैं कोई होप है देखिए इस में जिस वकत गवर्मेंट मिली तो हमारे पास सिर्फ दो हफदे के रिजर्व बाकी थे हमारे जो दोसमा मालिक हैं उसमें साओडिया है सौधी अरब है और UAE है, कतर है, चाइना है, इन सब दोस ममालिक ने पाकिस्तान की उस मुश्कल वक्त में बड़ी मदद की और फिर उसके बाद नागुजीर था IMF के पास जाना और ताके दूसरे जितने भी इदारे हैं जिन के साथ हम निगोशियेट करके वर्ल्ल बैंक है या एशिन डिवैल्मेंट बैंक है और दूसरी जो इस तरह की और्गनिजेशन्स हैं उनके साथ जो चीप लोन्स देते हैं सस्ते करजे तो उनकी तरफ जाना था तो MF के साथ जो डील करना था वो जरूरी था तो मैं आपको बता दूँ कि जितने भी अब तक करजे लिए गए हैं वो ज्यादा तर डैट सर्विसिंग के उपर पैसा खर्च हुआ है जो पहले करजे लिए गए गए उनका सूद अदा करने के लिए वो खर्च हुआ है हमने अ कोशिश कर रहे हैं कि पाकिस्तानी कौम का एक एक पैसा जो है उसको बचाएं और सबसे पहले इन करजों से जान चुड़ाएं इन से पाकिस्तानी कौम बहर आए उसके लिए एक्सपोर्ट को बेतर करने की कोशिश की जा रही है इंपोर्स को कम करने की कोशिश की जा रही ह है तो यह सारे अभी चीजें चल रही है इन प्रॉसेस हैं आपको पता है भी डेट साल हुआ है तो इतने वक्त में इतनी तेजी से चीजें नहीं हो सकती है लेकिन यह के हमारी कोशिश जा रही है इसके उपर सार ओवर्सीज में आपने बात की ओवर्सीज में यह यूरप में और यूके में सब में देख रहे हैं बलकि पुरी दुनिया में सब जो ओवर्सीज पाकस्तानी है वो यहां पर जब इन्वेस्टमेंट करते हैं या किसी के साथ बिजनस करते हैं तो उनके साथ फ्रॉड होते हैं उस हवाले से आपकी गौश्ट कुछ उनकी हल्प कर सकते है य यह इदारा बनावा है पंजाब लेवल पे भी है पाकिस्तान लेवल पे भी है और फिर हर्डिस्टिक लेवल पे है जिसकी बकायदगी से मंथली मीटिंग्स होती है और उन मीटिंग्स में फिर जो ऑवर्सीज पाकिस्तानी इसके प्रॉब्लम्स हैं वो डिसकस होते हैं औ और उनका जल्दस जल्द हल जो है उसके लिए कोशिश की जाती है सार आखर में आप ये नहीं समयते के आप पी टी आई के कारकुनों की या वरकर्स की कमेटियां बनाएं ताकि वो अपने अपने एरिया में महीं को चेक करें और उसका आप को प्रीफ किया जाए या आपके लीडर्स को भी ताकि आपर के देट कूमेटियों के कायम कर दी गी हैं तो इन्शालला गर्वर्मेंट लेवल पे भी और जो हमारे फैसलबाद के जो नेक नाम अच्छे लोग हैं उनको भी इनके मेटिव के अंदर शामिल किया गया है ताके इसमें जो है वो जैनल पबलिक की भी पार्टिस्पेशन हो और गर्वर्मेंट भी अपना रोल अदा करे और सब मिल जूल के जो है इसके खिलाफ जो है महंगाई जो मस्नुई महंगाई करने की कोशिश की गई है उसको कंट्रोल करने की कोशिश करें बहुत शुर्या साब तेंक्यू वेरी मच्च